Friends, welcome to Prakash Tarot Card Reader. Thanks for taking your time out and watching the video. If you like the video, please do subscribe. Thank you.
नमस्कार दोस्तों, Prakash Tarot card reader का बहुत बहुत नमस्कार। बहुत दिनों बाद कोई पॉलिटिकल प्रिडिक्शंस लेके आया हूं मैं। Himachal Pradesh assembly elections announce हो चुके हैं। 12 नवंबर को पोलिंग है और 8 दिसंबर को वोट काउंटिंग है। तो क्या होने वाला है? तीन पार्टियां मैदान में हैं मुख्यतः, Bharatiya Janata party, Indian National Congress और aam aadmi party. अब BJP के नेता हैं वहाँ के jairam thakur, Indian National Congress की नेता हैं according to Wikipedia Pratibha Singh, और aam aadmi party के नेता है Surjeet Singh Thakur according to Wikipedia. ये मैंने नाम विकिपीडिया से उठाए हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं 8 दिसंबर, क्योंकि 68 सीट्स हैं, बहुत कम सीट्स हैं, तो दोपहर 2 बजे तक निकाल आ जाना चाहिए। तो मैंने वो हिसाब से रीडिंग की है। ये कार्ड है jairam thakur के, सुबह 8 से 10, 10 से 12। ये देखिए हर्मिट कार्ड, आत्मचिंतन कहाँ गलत हुए, लेकिन 12 से 2 सिटिंग कंफर्टेबली। अभी इंडियन नेशनल Congress, ये देखिए pratibha singh के कार्ड, 8 से 10, 10 से 12, 12 से 2, बहुत अच्छे cards, right on the money. यानी Congress Himachal Pradesh assembly elections में अच्छा करने वाली है। Then aam aadmi party के कार्ड्स, surjeet singh thakur के कार्ड्स, aam aadmi party तो नहीं, surjeet singh thakur के कार्ड्स, 8 से 10, 10 से 12, 12 से 2, 10 से 12 तक ये देखिए बहुत अच्छे कार्ड्स। यानी इन्होंने जो सोचा था कि सेंध लगाएंगे वोटों में, तो यस ये सेंध लगाएंगे और ये किंग मेकर भी बनने वाले हैं। ये जो है aam aadmi party Surjeet Singh Thakur के कार्ड्स और ये aam aadmi party के कार्ड्स, ये एक तरह से किंग मेकर के रूप में बाहर आने वाले हैं। बहुमत न तो इनको मिलेगा इंडियन नेशनल Congress को, ना ही BJP को मिलेगा। और ये देखिए, क्या 31 दिसंबर तक कौन सी पार्टी सरकार बनाएगी? BJP. अभी ये देखिए BJP के लिए कार्ड आया है डेविल कार्ड, यानी BJP वो बोलते ना कि ऐसा स्थिति आने वाली है कि ना निगलते बने ना उगलते बने, यानी aam aadmi party के साथ जाए या नहीं जाए, aam aadmi party का समर्थन ले नहीं ले या उनको समर्थन दे नहीं दे। congress की भी ऐसी कुछ स्थिति होने वाली है, क्या करें, समर्थन किसको दे, aam aadmi party को दे नहीं दे, क्या करें, ठीक है। और ये अपने दम पे तो सरकार नहीं बना सकते aam aadmi party, इतनी सीटें नहीं आने वाली है। लेकिन हाँ, ये इस पोजीशन में रहेंगे जैसी आपको याद होगा कुछ साल पहले कर्नाटका में आई थी। कर्नाटका में जो जनता दल है कुमार स्वामी वाली, वो थोड़ी सी सैंतीस सीटें लेके भी वो सीएम बन गए थे। वैसी स्थिति आने वाली है। और हिमाचल प्रदेश में दो लोगों की, दो पार्टियों की सरकार बनेगी, दो पार्टियों की मिल मिली जुली सरकार, कोई एक पार्टी की सरकार नहीं बनेगी, एक पार्टी को बहुमत नहीं मिलने वाला। अब ऊंट किस करवट बैठता है ये हम वोट काउंटिंग के बाद देखेंगे, क्योंकि यहाँ पे aam aadmi party इस पोजीशन पे रहेगी कि हाँ वो जिसकी तरफ उसकी सरकार। लेकिन BJP और congress दोनों ही ये सोचेंगे कि अब आपके साथ जाए नहीं जाए। बाहर तो गालियाँ देते हैं एक दूसरे को, दिल्ली में गालियाँ देते हैं, तो यहाँ पे साथ में जाए नहीं जाए। तो ये स्थिति बनने वाली है, स्टेलमेट की स्थिति। और सरकार बनेगी तो दो पक्षों की सरकार यानी मिलीजुली सरकार जो रहती है ना, वही होने वाली है हिमाचल में, नहीं तो फिर hung assembly. So that's my reading. अगर आपको ये रीडिंग अच्छी लगे तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें, अपने कमेंट्स, आइडिया, सजेशंस हमेशा देते रहें।